demat account आखिर होता क्या है, डीमैट अकाउंट का आखिर शेयर मार्केट में रोल क्या है, डीमैट अकाउंट कहाँ खुलवाए, demat account कैसे खुलवाए, अगर ये सारा डाउट भी आपके दिल और दिमाग में है तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को डीमैट अकाउंट के बारे में पूरा ए टू जेड बिल्कुल आसान शब्दों में सिखाऊंगा कि डीमैट अकाउंट आखिर होता क्या है, इसका शेयर मार्केट में रोल क्या है, इसको कहाँ खुलवाए, इसको कैसे खुलवाए, पूरा ए टू जेड आपको इस वीडियो में सीखने को मिल जाएगा। लेकिन एक चीज़ मैं आप लोगों को पहले ही बता दे रहा हूँ कि अगर आप ये एक्सपेक्ट कर रहे हो कि आपको इस वीडियो में काफ़ी एडवांस लेवल की चीज़ें सीखने को मिलेगी तो ये वाला वीडियो आपका कोई काम का नहीं है। दरअसल हो ये रहा है कि आजकल यूट्यूब में हो या फिर कहीं भी हो, शेयर मार्केट के बारे में काफ़ी एडवांस लेवल की चीज़ें सिखाई जा रही है। इससे प्रॉब्लम ये हो रहा है कि जो लोग भी शेयर मार्केट में नए नए आ रहे हैं उनको एडवांस लेवल की चीज़ें समझ में कैसे आएगी जबकि उनको बेसिक ही नहीं पता। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बिल्कुल बेसिक समझाऊंगा कि डीमैट अकाउंट आखिर होता क्या है। अगर आप ये एक्सपेक्ट कर रहे हो कि काफ़ी एडवांस लेवल की चीज़ें आपको इस वीडियो में सीखने को मिलेगा तो ये वीडियो आपका कोई काम का नहीं है। तो चलिए शुरू करते हैं और ए टू जेड समझते हैं कि आखिर डीमैट अकाउंट होता क्या है। सबसे पहले हमको एनएससी और बीएसई को समझना होगा कि एनएससी और बीएसई आखिर होता क्या है। स्टेप बाय स्टेप जाएंगे तो ही आपको जो आगे की चीज़ें हैं वो काफ़ी आसानी से समझ में आ जाएगी। देखो, एनएससी का फुल फॉर्म है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, बीएसई का फुल फॉर्म है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज। अब यहाँ पे एनएससी और बीएसई आखिर होता क्या है और इसका डीमैट अकाउंट से क्या लिंक है। देखो, फॉर एग्जाम्पल आपको बनाना खरीदना है तो आप बनाना खरीदने के लिए कहाँ जाओगे? डेफिनेटली आप मार्केट में जाओगे और मार्केट में किसी बनाना का शॉप है वहाँ से आप बनाना को खरीदोगे। सेम उसी तरह फॉर एग्जांपल आपको कपड़ा खरीदना है तो कपड़ा खरीदने आप कहाँ जाओगे? मार्केट में जाके किसी कपड़ा खरीदने वाले शॉप से कपड़ा को खरीदोगे। तो सेम उसी तरह फॉर एग्जांपल आपको किसी कंपनी के शेयर को खरीदना है तो आपको एनएससी और बीएसई से ही खरीदना होगा, या फिर किसी कंपनी के शेयर को सेल करना है तो आपको एनएससी और बीएसई में ही सेल करना होगा। इतना समझ गए? अब देखो, डीमैट अकाउंट को जानने से पहले, सीखने से पहले आपको थोड़ा हिस्ट्री में जाना होगा। 1996 से पहले क्या होता था कि अगर किसी कंपनी के शेयर कोई खरीदना चाहता है या फिर किसी कंपनी अपने शेयर्स को बेचना चाहता है, 1996 के पहले की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है। तो पहले क्या होता था, फॉर एग्जांपल आपको किसी कंपनी के शेयर को खरीदना है और सामने वाला कोई कंपनी है वो कंपनी अपना शेयर्स को बेचना चाहता है, तो पहले जो शेयर्स था ना वो पेपर्स में था, डॉक्यूमेंट में था, ठीक है, उस टाइप का रहता था कंपनी के शेयर। और जो बायर था वो पैसा देता था नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में जाके, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में जाके पैसा देता था कंपनी के ओनर को, और वो अपना जो डॉक्यूमेंट रहता था, जो कागज़ के फॉर्म पे रहता था, वो अपना कंपनी के शेयर देता था। 1996 के पहले ऐसा होता था, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, सरकार ने क्या बोला कि ये सारी जो चीज़ें हैं वो काफ़ी ज़्यादा कॉन्जेस्टेड हो जाती है, तो 1996 के बाद वहीं से जन्म हुआ डीमैट अकाउंट का, ठीक है, वहीं से शुरू हुआ डीमैट अकाउंट की कहानी। तो 1996 के बाद आपको फिजिकली जाके कंपनीज के शेयर को खरीदने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ी, आप घर बैठे मोबाइल से ही अपना डीमैट अकाउंट के थ्रू से कंपनीज के शेयर को खरीद सकते हो, कंपनीज के शेयर को बेच सकते हो, ठीक है। इतना कॉन्सेप्ट क्लियर है। अब देखो, एक आम पब्लिक, जो पब्लिक कंपनीज के शेयर को खरीदना चाहता है या फिर कंपनीज के शेयर को वो पहले से खरीद रखा है वो सेल करना चाहता है, तो एक आम पब्लिक और शेयर मार्केट का बाजार एनएससी बीएसई।
एक आम पब्लिक और एनएससी बीएसई का जो कनेक्ट है वो कौन करवाता है, उसी का नाम है डीमेट अकाउंट। बात समझ में आई? खुल के समझाता हूँ। देखो फॉर एग्जांपल आपको मुंबई जाना है और आपका घर आसाम में है, तो मुंबई से आसाम का कनेक्ट कौन कराएगा? फ्लाइट। आप हवाई जहाज़ से जाओगे तो हवाई जहाज़ कराएगा, आप ट्रेन से जाओगे तो ट्रेन करवाएगा। तो सेम इसी तरह आप एक आम पब्लिक हो और आप और एक तरफ है एनएससी जो शेयर मार्केट का बाजार है, तो एक आम पब्लिक और एक शेयर मार्केट का बाजार, ये दोनों का कनेक्ट कौन करवाता है? डीमेट अकाउंट। बात समझ में आ रही है? अब यहाँ पे डीमेट अकाउंट का शेयर मार्केट में एक रोल क्या है, इसको समझने के लिए आपको एक एग्जांपल को सुनना होगा, तो आपको ये जो पूरा कॉन्सेप्ट है वो बहुत ही बारीकी से समझ में आ जाएगा। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को एक ज़रूरी बात बता दूं कि अगर आप लोगों ने अभी तक अपना डीमेट अकाउंट को नहीं बनाया है और आप अपना डीमेट अकाउंट को फ्री में खुलवाना चाहते हो तो नीचे मैंने लिंक दे दिया है, आप वहाँ से भी जाकर डाउनलोड करके बिल्कुल फ्री में अपना डीमेट अकाउंट को खुला सकते हो। चाहे ग्रो में हो, चाहे अपस्टॉक्स में हो, चाहे जीरोधा में हो, चाहे एंजल वन में हो, आप कहीं से भी नीचे मैंने लिंक दे दिया है, वहाँ से डाउनलोड करके फ्री में अपना डीमेट अकाउंट खुला सकते हो। और इसके अलावा अगर आपको इस शेयर मार्केट से रिलेटेड कोई परेशानी हो रही है तो आप सीधे इंस्टाग्राम पर जाकर भी मुझे फॉलो करके वहाँ पे मैसेज करके आपका वहाँ पे पूरा प्रॉब्लम का सोल्यूशन भी वहीं पे कर दूंगा। तो चलिए उस एग्जाम्पल को सुनते हैं, काफ़ी ज़्यादा ध्यान से सुनना तो आपको सारी चीज़ें बारीकी से समझ में आ जाएगी और बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल है। ठीक है, मान लीजिए मैं मैं जो पर्सन हूँ, मेरा एक खुद का शॉप है और उस शॉप में मैं फ्रूट्स का बिजनेस करता हूँ। एप्पल, मैंगो, बनाना, ये सारी जो फ्रूट्स रहती है वो सेल करता हूँ। मेरा खुद का एक शॉप है। अब मुझे कश्मीरी एप्पल का रिक्वायरमेंट आ गई। कश्मीरी एप्पल का नाम तो आप सुने ही होंगे। तो मेरे शॉप में मैंने क्या सोचा कि मेरे शॉप में मैं कश्मीरी एप्पल भी सेल करूंगा। ठीक है, तो कश्मीरी एप्पल तो यहाँ पे मिलेगी नहीं, तो उसके लिए मुझे कश्मीर जाना होगा। कश्मीर जाने के बाद वहाँ पे किसी शॉप से मुझे कश्मीरी एप्पल को खरीद के अपने दुकान पे आन लाने के बाद स्टोर करना होगा। बात समझ में आई? तो यहाँ पे प्रॉब्लम ये आ रही है कि मुझे ना तो कश्मीर के बारे में पता है, ना तो मुझे ये पता है कि कश्मीर कैसे जाया जाता है, और ना मुझे उस शॉप के बारे में पता है कि कश्मीर जाने के बाद मुझे किस शॉप में कश्मीरी एप्पल मिलेगा। मुझे कुछ भी नहीं पता। तो मैंने सॉल्यूशन क्या निकाला, मेरा एक राम नाम का दोस्त है, उसको कश्मीर के बारे में ए टू जेड पता है, उसको ये भी पता है कश्मीर कैसे जाया जाता है, कश्मीर जाने के बाद कहाँ पे कश्मीरी एप्पल मिलता है, वो शॉप के भी बारे में मेरा जो राम नाम का दोस्त है उसको ऑल डिटेल सब कुछ पता है। तो मैंने राम के साथ ही कश्मीर गया, वो शॉप में गया और वहाँ से जाके कश्मीरी जो एप्पल है वो ख़रीद के लाया और अपना जो दुकान है वहाँ पे मैंने स्टोर कर दिया। इतना समझ में आई? ठीक है। अब सेम इसी तरह शेयर मार्केट का जो डीमेट अकाउंट है उसका भी कहानी है, चलिए उसको समझते हैं। शेयर मार्केट में बाजार किसे बोला जाता है? एनएससी एंड बीएसई को। पहले क्या होता था कि एनएससी में ही शेयर को खरीदा जाता था, बेचा जाता था एनएससी और बीएसई में। लेकिन 1996 के बाद जब रूल्स में चेंजेस आई तब चीज़ें ऑनलाइन हो गई, तब आपको फिजिकली जाने की ज़रूरत नहीं, आप एक मोबाइल से ही शेयर को खरीद सकते हो, बेच सकते हो। तो 1996 के बाद जब रूल्स चेंज हुई तब एनएससी और बीएसई ने क्या किया कि अपने नीचे कुछ ब्रोकर्स को अपॉइंट किया, कुछ ब्रोकर्स को परमिशन दिया कि तुम लोग जाओ, तुम लोग आम पब्लिक से पैसा लो और तुम लोग के थ्रू से वो पैसा मेरे तरफ ट्रांसफ़र करो और मेरे से तुम शेयर्स लेके उनमें बांट दो।
एनएससी और बीएसई ने क्या किया, अपने नीचे ब्रोकर्स को परमिशन दिया। ब्रोकर्स का मतलब Groww, Upstox, Angel One, Zerodha, Motilal Oswal, इस टाइप का जितने भी डिस्काउंट ब्रोकर है या फिर नॉन डिस्काउंट ब्रोकर है, सबको परमिशन दिया, सबको मतलब वो सारी चीज़ें हुई, उतना डिटेल में मुझे नहीं जाना। तो ग्रो, अपस्टॉक्स, जीरोधा, इसमें लोग जब अकाउंट बनाता है तो ग्रो, अपस्टॉक्स ये लोग ब्रोकर है, लेकिन तो ये लोग ऑटोमेटिक आपका डीमेट अकाउंट बनवा देता है। तो जब डीमेट अकाउंट आपका बन जाता है तो आप जो शेयर्स को खरीदते हो तो आपका डीमेट अकाउंट के थ्रू से एनएससी और बीएसई में जाता है पैसा आपका, और वहाँ से शेयर्स आता है आपके डीमेट अकाउंट में, और डीमेट अकाउंट से स्टोर कहाँ होता है, सीडीएसएल एंड एनएसडीएल में। अब सीडीएसएल और एनएसडीएल आखिर क्या होता है, आ गया ना कंफ्यूजन। लेकिन कंफ्यूजन मैं आप लोगों को आने नहीं दूंगा। मैंने एग्जांपल में जिन लोगों ने भी इस वीडियो का जो एग्जांपल है वो ध्यान से सुना होगा, उसको जो चीज़ें हैं वो अब समझ में आ जाएगी। मैंने एग्जांपल में क्या बोला था कि मैंने कश्मीरी एप्पल जाके वहाँ पे अपना फ्रेंड राम के थ्रू से वहाँ पे गया, जाके कश्मीरी एप्पल खरीद के लाया और अपने दुकान पे स्टोर किया। सेम उसी तरह आप अपना डीमेट अकाउंट के थ्रू से एनएससी और बीएसई से जो ग्रो है, अपस्टॉक्स से जो आपका ब्रोकर है, वो आपका डीमेट अकाउंट के थ्रू से शेयर्स तो खरीदा, लेकिन शेयर्स खरीदने के बाद वो स्टोर कहाँ होता है, वो C D S L and N S D L में होता है। C D S L and N S D L क्या होता है, अब इसमें मैं नहीं जाऊंगा, आप इंटरनेट, गूगल, यूट्यूब हर जगह देख लो कि C D S L N S D L आखिर क्या होता है। यहाँ पे एक और आप लोगों को डाउट क्लियर कर दूं कि मान लीजिए जिस भी ब्रोकर के थ्रू से आपने अपने डीमेट अकाउंट को खुलवाया और आपने लाख लाख रुपए इन्वेस्ट कर दिया किसी शेयर में, ठीक है, अब इन फ्यूचर भगवान ना करे कि वो वाला ब्रोकर भाग गया, होता है ना इंडिया में काफ़ी सारे स्कैम हुआ है, तो जिस भी ब्रोकर के थ्रू से आपने अपना अकाउंट बनाया डीमेट अकाउंट और आपने शेयर्स में पैसे को इन्वेस्ट किया और इन फ्यूचर वो ब्रोकर भाग गया, फिर भी आपका पैसा नहीं डूबेगा। क्यों नहीं डूबेगा? क्योंकि मैंने आप लोगों को पहले ही बोला कि आपका जो शेयर्स है, जो शेयर आपने खरीदा है वो स्टोर कहीं और है, C D S L and N S D L में है। इतना आप समझ लो, बात समझ में आई। फॉर एग्जांपल मैं कल के डेट में भाग गया तो मेरा जो कश्मीरी एप्पल है वो तो मैंने स्टोर करके रखा है ना अपने शॉप पे, तो मेरा घर वाला वहाँ से जाके ले लेगा। सेम उसी तरह आप जो भी शेयर को खरीदते हो अपने लाइफ में, वो सारा शेयर स्टोर कहाँ होता है, C D S L and N S D L में। तो डीमेट अकाउंट का शेयर मार्केट में क्या रोल है, वही रोल है जो मैंने एग्जाम्पल में बताया था कि मुझे तो कश्मीर के बारे में कुछ नहीं पता, तो मुझे कौन ले गया, मेरा जो राम नाम का दोस्त है वही ले गया, उसी ने जाके मुझे दिखाया कि यहाँ पे मिलता है, उसी ने खरीदवाया और वही लेके आया। तो सेम उसी तरह शेयर मार्केट में डीमेट अकाउंट को वही रोल है, वो आपका जो पैसा है वो एनएससी और बीएसई तक पहुंचाता है, वहां से शेयर्स को लेके आप तक पहुंचाने का काम करता है डीमेट अकाउंट। तो I hope कि आज की इस वीडियो से डीमेट अकाउंट से रिलेटेड आपका जितना भी डाउट है वो सारा डाउट क्लियर हो गया होगा। अब इसके बाद आपका सेकेंड स्टेप क्या है कि आपको शेयर मार्केट में शुरुआत करना है, स्टार्ट करना है। और आपको काफ़ी ज़्यादा अगर प्रॉब्लम आ रही है कि शेयर मार्केट में आप बिल्कुल नया हो और शेयर मार्केट में आप शुरुआत करने में काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन आ रही है, तो मैंने सिर्फ आप लोगों के लिए ही एक स्पेशल वीडियो बनाया है। ये लेफ्ट वाली वीडियो देख लो, इस वीडियो को देखने के बाद शेयर मार्केट में शुरुआत करना आपके लिए बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाएगा।